पहला क्वेश्चन है, किसका प्रयोग करके प्लेन या वक्र सतह से फालतू पदार्थ बारीक कणों के रूप में हटाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि रेती, यानी कि फाइल। उसके बाद ये जो फाइल है ये एक प्रकार का कैसा टूल है? तो ये कटिंग टूल है। जो फाइल है ये कटिंग टूल है। छेनी यानी कि चिजल जो है ये भी कटिंग टूल है। हेक्सा जो है ये भी कटिंग टूल है। अब समझते हैं फाइल के पार्ट्स के नाम के बारे में। अक्सर हमारे एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, तो आइए फ्रेंड्स अब स्टार्ट करते हैं, यहाँ समझते हैं। तो ये जो फाइल के जो इस ये वाला जो भाग है, इस वाले भाग को क्या बोलते हैं? तो हैंडल बोलते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। और इस वाले भाग को फेरूल बोलते हैं, इस वाले भाग को टैंक बोलते हैं। और ये जो फाइल है इसकी जो लेंथ होती है ये पॉइंट से लेकर पॉइंट से लेकर हील तक के बीच की जो लेंथ होता है यही इसकी एक्चुअल लंबाई होती है। और इस वाले भाग को क्या बोलते हैं? एज बोलते हैं। ये बी, ये बीच वाले भाग यानी कि इस वाले भाग को साइड बोलते हैं। एग्जाम्स में अक्सर यहीं से क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स आप इसे एक दो बार अच्छे से समझ लें ताकि आप एग्जाम्स में इजीली आंसर लगा सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, रेती का मुख्य भाग है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि टैंक भी जो है वो रेती का भाग है। उसके बाद क्या है? पॉइंट, ये भी क्या है, दोनों जो है वो रेती का मुख्य भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्न में से किस फाइल का प्रयोग ड्रॉ फाइलिंग में किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि स्मूथ फाइल का प्रयोग किया जाता है ड्रॉ फाइलिंग में। और इस फाइल में 20 से 24 दांते प्रति सेंटीमीटर होते हैं। और इसका प्रयोग जो है यानी स्मूथ फाइल का जो प्रयोग होता है वो हल्के कामों में इसका प्रयोग किया जाता है। उसके बाद है हैंड फाइल। तो हैंड फाइल जो होता है वो फ्लैट फाइल के समान आयताकार सेक्शन की होती है। कौन सा? तो हैंड फाइल। उसके बाद क्या है? उसके बाद है पिलर फाइल। तो ये जो पिलर फाइल होता है इसकी जो लंबाई होती है वो 15 से 25 सेंटीमीटर तक की इसकी लंबाई होती है। उसके उसके बाद क्या है? वार्डरिंग फाइल है। वार्डिंग जो फाइल है इसमें इसकी जो लंबाई होती है ये वो 10 से 20 सेंटीमीटर तक की इसकी लंबाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, निम्न में किस फाइल का प्रयोग करके तैयार साइज के निकट लाया जाता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बास्टर्ड फाइल का प्रयोग करके। और इस फाइल में कितने दांते होते हैं? तो 12 दांते प्रति सेंटीमीटर होती हैं। इसमें किसमें? तो बास्टर्ड फाइल में। और इसका प्रयोग जो होता है वो हार्ड और सॉफ्ट दोनों प्रकार के धातुओं के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। किसका? तो बास्टर्ड फाइल का। उसके बाद क्या है? डेड स्मूथ फाइल। तो जो डेड स्मूथ फाइल होता है इसमें फाइन यानी कि फाइन फिनिशिंग के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं, डेड स्मूथ फाइल का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से किस फाइल का प्रयोग करके तैयार कार्यखंड का फाइनल साइज तैयार तैयार किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि डेड स्मूथ फाइल का प्रयोग किया जाता है। और इसमें कितने दांते होते हैं? तो जो डेड स्मूथ फाइल होते हैं इस फाइल के 28 से 35 दांते प्रति सेंटीमीटर होते हैं। किसमें? तो डेड स्मूथ फाइल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, कौन सी फाइल हार्ड मेटल को तेजी से काटती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि डबल कट जो फाइल होता है वो हार्ड मेटल को क्या करता है? वो तेजी से काटता है। और रफ कार्यों के लिए इसी फाइल यानी कि रेती का प्रयोग किया जाता है। किसका? तो डबल कट फाइल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से ड्रिलिंग टूल का मुख्य कार्य है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जॉब में वृत्ताकार सुराख करना जो है ड्रिलिंग टूल का यही कार्य है। और ये जो ड्रिल होता है वो कटिंग टूल है और यह प्रायः किस चीज़ का बना होता है? तो ये हाई कार्बन स्टील या फिर हाई स्पीड स्टील का बना होता है। कौन? तो ड्रिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, पतली ट्यूब को काटने के लिए हेक्सा ब्लेड की उपयुक्त पिच क्या होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 0.8 mm होती है हेक्सा ब्लेड की पिच। और यह एक प्रकार का यानी कि जो हेक्सा ब्लेड है यह एक प्रकार का स्टील की पत्ती होती है और ये high carbon steel, high speed steel, low alloy steel, इन सबसे मिलकर हार्ड व टेम्पर कर कर बनाया जाता है। किसे? तो हेक्सा ब्लेड को। आप इस फिगर में देख सकते हैं, ये जो पिन होल है इस पिन होल से लेकर इस पिन होल के बीच की जो लेंथ होती है यही जो है हेक्सा ब्लेड की लंबाई होती है। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में से किस कारण से हेक्सा ब्लेड बार बार ढीला हो जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि विंग नट की चूड़िए घिस जाने के कारण हेक्सा ब्लेड बार बार ढीला हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में से ठोस पीतल के लट्ठे को काटने के लिए ब्लेड की उपयुक्त पिच होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 1.4 mm जो है इसकी पिच होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में से किस हेक्सा फ्रेम में दो या अधिक स्टैंडर्ड लंबाई के ब्लेड लगाए जा सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एडजस्टेबल हेक्सा फ्रेम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से हेक्सा ब्लेड की लंबाई कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 300 mm होती है हेक्सा ब्लेड की लंबाई। आप इस फिगर में देख सकते हैं ये हेक्सा जो ब्लेड है इसकी लंबाई जो है वो कितनी हो सकती है, तो इसकी लंबाई जो होती है वो 300 mm होती है। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न में से किस फाइल का प्रयोग करके एल्यूमिनियम ब्लॉक को स्मूथ फिनिश किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सिंगल कट के द्वारा क्या किया जाता है, स्मूथ फिनिश किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से ड्रिल कटिंग एज का कोण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 118 डिग्री है। किसका? तो ड्रिल कटिंग एज का कोण। और ये जो ड्रिल होता है ये बेसिकली किस चीज़ का बना होता है? तो ये हाई कार्बन स्टील या फिर हाई स्पीड स्टील या एलॉय स्टील की गोल रॉड से बनाया जाता है। किसको? तो ड्रिल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, त्रिकोणीय रेती का कितना भाग समानांतर होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दो बटे तीन भाग जो है वो समानांतर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, होल को फिनिश करने और थोड़ा सा बड़ा करने वाले कटिंग टूल क्या कहलाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि रीमर। और ये जो रीमर होता है यह एक प्रकार का कटिंग टूल है और यह प्रायः high carbon steel, high speed steel के बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, किस धातु की रीमिंग करते समय कूलेंट की जरूरत नहीं होती है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कास्ट आयरन की जो है रीमिंग करते समय कूलेंट की ज़रूरत नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, सेफ एज रेती होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दस्ती रेती जो है वो सेफ एज रेती होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, निम्न में से किस कूलेंट का प्रयोग कॉपर या एल्यूमिनियम की टेपिंग के दौरान प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मिट्टी का तेल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, ट्विस्ट ड्रिल की बॉडी पर बने ग्रुप्स को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फ्लूट्स कहते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम से मिलता रहे। और अगर चाहते हैं आप इस वीडियो का पीडीएफ तो हमारे telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर आप telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.
Yeah.